हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से नए वीडियो पे स्वागत है। गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक बात बताना चाहता हूँ। मेरे चैनल पे एक छोटा सा गिवे चल रहा है, अगर आप उसको पार्टिसिपेट नहीं किया तो जाके पार्टिसिपेट कीजिए अभी ही, हो सकता है उसका विनर आप भी बन सकते हैं। तो गाइस, बिना देर किए चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, ये जो वीडियो है, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पे आपको दो रेगुलेटर दिखाई दे रहा होगा, एक इस पर पूरी तरीक़ा से ख़राब हो चुका है और एक इसमें सही है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि कैसे वर्क करता है, इसमें क्या होता है अंदर, और इसको कैसे मतलब रिपेयर भी कर सकते हैं या नहीं रिपेयर कर सकते हैं, और इसमें क्या हमें देखने को मिलता है, कैसे ये काम करता है, ये चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे सही सही का भी मतलब चेक करके दिखाऊंगा और यहाँ पे जो ख़राब है उसको भी चेक करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे खोलने के लिए यहाँ पे नॉब में आपको स्क्रू ड्राइवर लगाना है और थोड़ा सा ऊपर की तरफ प्रेस कर देना है, आसानी से निकल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं खांचा जैसा रहता है जो यहाँ पे बैठा रहता है। यहाँ पे दो स्क्रू आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे स्क्रू नहीं है, मैंने यहाँ से खोल के ऑलरेडी रखा हुआ है। मैंने ये मतलब दूसरे किसी में चेंज किया हूँ और वहाँ पे नया लगाया हूँ, तो ये जो है सेकेंड हैंड है, पुराना है, इसलिए यहाँ पे स्क्रू नहीं था। तो यहाँ पे खोलने पे आपको कुछ ऐसा ऐसा देखने को मिलता है। और ये कॉयल है जो मेरा काम करता है, और यहाँ पे सभी पॉइंटर है, आपको पॉइंटर दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट, ऐसा पांच पॉइंट आपको बना होगा। हो सकता है आपके रेगुलेटर में पॉइंट कम या ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे पांच पॉइंट है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये बिल्कुल तरीक़ा से ख़राब हो चुका है। यहाँ पे चलिए मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। मल्टीमीटर को मैं रखता हूँ कंटिन्यूटी मोड में, यानी बीप के जो हमारा आवाज़ मिलता है। और यहाँ पे चेक भी कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे बीप का साउंड आपको सुनाई दे रहा होगा शायद। तो यहाँ पे कैसे चेक किया जाता है, यहाँ पे एक प्रॉब को लगाएंगे और दूसरे वाले पॉइंट पे लगाएंगे, तो यहाँ पे देखिए ऐसा रीडिंग आपको मिल रहा है। तो ये हमारा सही है, यहाँ पे ये वाला कॉइल सही है, ओके। यहाँ से यहाँ तक हमारा सही है, लेकिन जब हमारा आगे चेक करेंगे तो आगे नहीं बता रहा था, मतलब आगे नहीं बताएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको कोई भी कंटिन्यूटी नहीं है, तो यहाँ पर तो ठीक है, लेकिन यहाँ से दूसरे पॉइंटर जो है थर्ड नंबर का वहाँ पे नहीं है, और ये यहाँ पे फोर्थ नंबर पर भी नहीं है। तो इसको चेक करने के लिए आगे वाले पॉइंट पे हम देखेंगे, तो यहाँ पर भी देखिए कोई भी हमारा यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं है। अगर यहाँ पर हमें कंटिन्यूटी मिलता तो इसको रिपेयर भी कर सकते थे, थोड़ा मतलब उधर से डायरेक्ट करके एक पॉइंट हमारा काम नहीं करता, लेकिन इसको यूज में हम ले सकते थे। लेकिन यहाँ पे एक ही पॉइंट काम कर रहा है और सभी पॉइंट यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। तो हमारा आगे का जो भी कॉइल है वो कट गया है या जल गया है, जिसके कारण ये काम नहीं कर रहा है। अगर हमारा यहाँ इधर बताता तो इसको एक पॉइंट को डायरेक्ट करके और इसको यूज में ले सकते थे, लेकिन यहाँ पे ये पूरे नाकाम है, इसको हम यूज नहीं कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैं साइड में करता हूँ और यहाँ पे नया है तो इसको मैं खोल के आपको दिखाता हूँ, शायद आपको डाउट मतलब नहीं रहे, आपका कोई भी मतलब डाउट नहीं रहे, डाउट आपका पूरा क्लियर होके चले कि सही कैसे मतलब काम करता है और जो ख़राब होता है उस वो कैसे काम करता है। तो ये चीज़ आपको डाउट नहीं रहना चाहिए। तो ये नॉब को मैंने उसी तरह से खोल दिया और यहाँ पे देखिए स्क्रू आपको देखने को मिल रहा होगा क्योंकि यहाँ पे ये नया है, तो इस तरह का स्क्रू आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए इसको मैं यहाँ से खोल लेता हूँ। खोलने के बाद इसको मैंने हटा लेता हूँ कवर को और यहाँ पे देखिए सेम वैसा ही यहाँ पे कॉयल आपको देखने को मिलेगा। इसमें भी पाँच पॉइंट है, तो सेम उसी तरह का है। तो यहाँ पर चलिए चेक करके दिखाता हूँ। मल्टीमीटर को मैंने कंटिन्यूटी मोड पे ही रखा हूँ और यहाँ पे देखिए यहाँ पर आपको कुछ रीडिंग मिल रहा होगा, तो ये हमारा कॉयल सही है। आगे भी देखते हैं, यहाँ पर भी आपको रीडिंग मिल रहा है, ये भी कॉयल सही है। आगे भी देखिए यहाँ पर भी हमारा रीडिंग मिल रहा है और लास्ट में भी हमारा रीडिंग मिल रहा है। तो यहाँ पे सभी पॉइंट हमारा ओके है, ऐसा ही आपको रीडिंग मिलना चाहिए तभी आपका ये रेगुलेटर सही माना जाता है। ये जो कॉयल है, कॉयल ख़राब हो जाता है या शॉर्ट हो जाता है, कट जाता है, जिसके कारण हमारा काम नहीं करता है। तो ऐसे आप चेक कर सकते हैं। और इसमें एक रोटरी स्विच लगा होता है जो हमारा मतलब घुमाने का काम करता है, मतलब पॉइंट चेंज करता है, तो हमारा रोटरी स्विच होता है। तो ऐसे आप किसी भी रेगुलेटर को चेंज कर सकते, चेंज मतलब चेक कर सकते हैं और ख़राब हो तो उसको चेंज भी कर सकते हैं आसानी से। ये हमारा पुराना वाला है और ये नया वाला है। मैं आशा करता हूँ कि जो भी जानकारी आप ढूंढ रहे थे वो आपका जानकारी मिल गया होगा। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई करने का पूरा कोशिश करूँगा। वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगे एक लाइक करना, अपने दोस्तों के पास शेयर करना और इसी तरह का वीडियो पाते रहना चाहते हैं चैनल को subscribe कर सकते हैं। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।